नमस्कार दोस्तों, gold price in India YouTube channel में आपका स्वागत है। राजस्थान की हर महत्वपूर्ण अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, राजस्थान सरकार आम जनता को देने जा रही है बड़ी राहत। राजस्थान में नए साल से लागू होंगे नए नियम, नई योजनाएँ लागू होंगी। आप कौन से ज़िले से अपने ज़िले का नाम लिख के कमेंट करें ताकि आपके ज़िले में कौन सी योजना के लिए कब से रजिस्ट्रेशन होगा और कब से जो है शिविर लगेंगे। दोस्तों, सबसे बड़ी जो समस्या राजस्थान के अंदर वो है पेट्रोल डीजल की, क्योंकि दोस्तों हरियाणा या उत्तर प्रदेश या अन्य जो राज्य हमारी सीमा में लगते हैं वहाँ पे पेट्रोल राजस्थान से सस्ता मिलता है। जैसे अगर हम हरियाणा की बात करें तो वहाँ पे पेट्रोल की कीमत सत्तानवे रुपये है, जबकि राजस्थान में 112 से 113 रुपये के आसपास है। तो दोस्तों, लोग हरियाणा से पेट्रोल भरवा भरवा के लाना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा परेशानी जो राजस्थान की जनता को होती है और जो सीमा से दूर है उनको महंगा पेट्रोल डीजल खरीदना पड़ता है। अब राजस्थान सरकार जो है आम जनता को राहत देते हुए हरियाणा की तरह पेट्रोल डीजल पर जो कर है वो कम कर सकती है दोस्तों, क्योंकि पहले जीएसटी के दायरे में पेट्रोल डीजल लाना चाहते थे लेकिन गहलोत सरकार नहीं ला रही थी। तो अब राजस्थान में भाजपा की सरकार बन गई है और दोस्तों पेट्रोल डीजल पर सरकार नई जन साल के ऊपर जो जनता को बड़ी राहत दे सकती है, ऐसी सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है। तो अगर ऐसा होता है तो राजस्थान की जनता के लिए बहुत ही बड़ा एक तोहफा होगा, क्योंकि दोस्तों अगर हरियाणा के रेट में हमें पेट्रोल मिलता है तो हमारे राज्य के लिए बहुत ही अच्छी बात होगी। तो सरकार की तरफ से जल्द इस पर कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है। इसके साथ ही दोस्तों राजस्थान के अंदर अन्य कई सारी नई योजनाओं को लॉन्च किया जा रहा है। वहीं पीएम मोदी सरकार भी जो है राजस्थान समेत देश की आम जनता को पेट्रोल डीजल पर राहत दे सकती है। दोस्तों पेट्रोल डीजल जो है सस्ता हो सकता है। तो देश के कौन से राज्य के अंदर दोस्तों अभी पेट्रोल सबसे अगर महंगे की बात करें तो राजस्थान के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा महंगा पेट्रोल है। तो अगर देश के अंदर अन्य राज्यों की तरह राजस्थान में भी कर कम किया जाए तो पेट्रोल पर काफ़ी राहत मिल सकती है। तो अन्य योजनाओं की अगर दोस्तों बात करें तो राजस्थान में कई सारी अन्य योजनाएं सरकार की तरफ से लॉन्च की जा रही है, जिसमें चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर देने की योजना हो या प्रधानमंत्री जो आयुष्मान योजना हो या आवास योजना हो, तो तमाम योजनाओं का फ़ायदा आप कैसे उठा सकते हैं, पूरी जानकारी आपको विस्तार से इस वीडियो में देंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखें। कि सरकार की तरफ से चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर देने का ऐलान कर दिया गया है। रसोई गैस सिलेंडर सब्सिडी योजना के तहत उन लोगों को चार सौ पचास रुपये में सिलेंडर मिलेगा जिन्होंने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लिए अप्लाई किया हुआ है, यानी जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना या फिर बीपीएल परिवार से जुड़े हुए हैं उन लोगों को चार सौ पचास रुपये में सिलेंडर दिया जाएगा। इसके अलावा चुनिंदा बीपीएल परिवारों को भी इसका लाभ मिलेगा। एक पात्र परिवार को एक साल में 12 सिलेंडर पर सब्सिडी मिलेगी, यानी दोस्तों एक साल के अंदर अगर आप 12 सिलेंडर तक लेते हैं तो आपको जो है इस पर फ़ायदा मिलेगा, सब्सिडी आपको मिलेगी। लेकिन अगर आप एक साल में 12 सिलेंडर से ज़्यादा लेते हैं, मान लीजिए आपने एक साल में तेरह, चौदह या पंद्रह सिलेंडर यूज किया है तो आपका 12 सिलेंडर तक जो है वो चार सौ पचास रुपये के हिसाब से मिलेगा। लेकिन उससे ज़्यादा यानी चौदह हो गए तो आपके जो दो सिलेंडर होंगे उसके आपको पूरे पैसे देने पड़ेंगे। जब आप एक बार सिलेंडर लेने के लिए जाएंगे या फिर आपके घर पे अगर डिलीवरी होता है सिलेंडर तो डिलीवरी बॉय को आपको एक बार पूरा पैसा देना पड़ेगा, लेकिन उसके तुरंत बाद 24 घंटे के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में जो आपका पैसा है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो सरकार की तरफ से बड़ा ऐलान किया गया है दोस्तों, बेहद ही बड़ी खुशखबरी है। और ये जो नई नियम लागू किया गया है 450 में गैस सिलेंडर देने का दोस्तों, वो राजस्थान राज्य के अंदर लागू किया गया है। आपको बता दें कि आटे दाल की सस्ती कीमत पर उपलब्ध कराएगी केंद्र सरकार। एक जनवरी से देश की जनता को दिया जाएगा बड़ा तोहफा। जी हाँ, अब तक केवल राशन कार्ड धारकों को इस सस्ते दाम पर आटा दाल खरीदने की सुविधा मिलती थी, लेकिन अब गैर राशन कार्ड धारक भी सरकार द्वारा मुहैया कराए जाने वाले सस्ते आटे दाल का फायदा उठा सकेंगे। इसकी शुरुआत राजधानी दिल्ली से होने जा रही है। इसके लिए केंद्रीय भंडार प्रबंधक और दिल्ली सरकारी राशन डीलर संघ के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। इसके तहत दिल्ली में और देश के अन्य राज्यों में राशन की सभी दुकानों पर अब 10 किलोग्राम आटे का पैकेट दो सौ पचहत्तर रुपये, जबकि चना दाल साठ रुपये प्रति किलो की दर पर मिलेगा। आटा दाल सस्ती कीमत पर उपलब्ध कराई जाएगी केंद्र सरकार। आपको बता दें कि राशन दुकानदार लंबे समय से अपनी आय बढ़ाने जाने की मांग कर रहे थे, जिसे देखते हुए केंद्र सरकार के खाद्य उपभोक्ता मामले एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय की स्वीकृति पर सार्वजनिक वितरण विभाग ने नोडल एजेंसी केंद्रीय भंडार के माध्यम से भारत आटा ब्रांड के तहत और भारत दाल के तहत चने की दाल को खुदरा उपभोक्ताओं को देने की मंजूरी दी है। उपभोक्ता एक बार में अधिकतम पाँच पैकेट दाल और दो पैकेट आटा खरीद सकेंगे। अंकित मूल्य पर ही बेचे जा सकेंगे आटे दाल के पैकेट। केंद्रीय भंडार राशन की दुकानों तक आपूर्ति के लिए प्रत्येक सर्किल में डीएसआरडीएस की ओर से चयनित एक दुकान तय करेगा, जहां से राशन दुकानदार अपने स्तर पर आपूर्ति करेंगे और आटा दाल पैकेट पर अंकित मूल्य पर ही बेचा जा सकेगा, जिसमें से दुकानदारों का लाभांश सरकार द्वारा तय किया जाएगा। इसके लिए राशन दुकानों को केंद्रीय भंडार के पक्ष में पाँच खाली चेक देने होंगे। नए साल की शुरुआत के साथ शुरू हो सकती है यह योजना। तो दोस्तों, नए साल पर यह योजना जो देश में शुरू हो जाएगी, जिस जो कि दिल्ली से शुरू होगी और देश के अन्य राज्यों में भी लागू की जाएगी। वहीं दोस्तों, बेहद ही बड़ी खुशखबरी आ रही है किसान सम्मान निधि योजना को लेकर। जी हाँ, अब सरकार की तरफ से किसानों को जो है किसान सम्मान निधि योजना में एक साल में बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। जी हाँ किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं देश के अंदर मोदी सरकार जो है किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये देती है। किसानों को जो है एक साल में छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं तीन किस्तों के अंदर। लेकिन अब किसानों को जो है एक साल के अंदर बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे और वो आपको जो है तीन किस्तों में मिलेंगे। लेकिन इस बार आपकी जो किस्त है वो दो हज़ार की बजाय जो है चार हज़ार रुपये की रहने वाली है। जी हाँ, सरकार की तरफ से बड़ा ही ऐलान किया गया है, जिसका फ़ायदा आम जनता को मिलेगा, किसानों को मिलेगा। यानी किसान भाइयों, आपको जो है एक साल में अब बारह हज़ार रुपये मिलेंगे। चार चार हज़ार रुपये की आपकी तीन किस्त जारी होगी, जिसमें आपको छः हज़ार रुपये केंद्र सरकार की तरफ से एवं छः हज़ार रुपये जो है राज्य सरकार की तरफ से उपलब्ध करवाए जाएंगे। और ये जो नया नियम है किसानों का, ये राजस्थान राज्य में लागू किया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों राजस्थान के अंदर विधानसभा चुनाव से पहले जो है भाजपा की तरफ से वादा किया गया था, किसानों को ऐलान किया गया था कि अगर हमारी सरकार बनती है तो हम किसानों को बारह हज़ार रुपये सालाना देंगे। तो राजस्थान में अब भाजपा की सरकार बन चुकी है, तो इस वादे को पूरा किया जाएगा और केवल राजस्थान के किसानों को ये फ़ायदा मिलेगा, साथ ही मध्य प्रदेश के किसानों को भी ये फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि दो राज्यों में अभी चुनाव हुए थे, दोनों राज्यों के अंदर ये वादा किया गया था। तो किसान सम्मान निधि योजना से जुड़े किसानों के लिए बेहद ही बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। सरकार की तरफ से जो है किसानों को बारह हज़ार रुपये सालाना देने का ऐलान कर दिया गया है। इसी के साथ दोस्तों अब जो है प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना का दायरा भी केंद्र सरकार बढ़ा रही है ताकि देश की आम जनता को फ़ायदा मिल सके। जो लोग पहले से प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना में जुड़े हुए नहीं थे, उन लोगों को भी अब इस योजना के अंदर जोड़ा जाएगा। नए आयुष्मान भारत योजना के कार्ड जो है वो बनाए जाएंगे ताकि देश की आम जनता को जो इसका फ़ायदा है वो पहुंचाया जा सके। तो दोस्तों बेहद ही बड़ी खुशखबरी जो है यहाँ पर निकल कर सामने आ रही है। प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना के तहत आपको पाँच लाख रुपए से लेकर के पंद्रह लाख रुपए तक का जो हेल्थ इंश्योरेंस है वो दिया जाएगा और नए कार्ड बनाने का जो लक्ष्य रखा गया था वो भी अब पूरा करवाया जा रहा है। गांव-गांव के अंदर कैंप लगा करके नए कार्ड बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों बेहद ही बड़ी खबर आ रही है। देश के कई राज्यों के अंदर सरकार अलग-अलग नए नियम लागू कर रही है जिसका फ़ायदा देश की जनता को मिल रहा है। तो दोस्तों राशन के ऊपर जो फ़ायदे दिए जा रहे हैं वो सभी राज्यों में समान रूप से लागू किए जाएंगे, लेकिन किसानों को जो बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे वो राजस्थान और मध्य प्रदेश में दिए जाएंगे। इसके साथ ही दोस्तों सरकार की तरफ से पेट्रोल डीजल पर जल्द ही देश में बड़ा फैसला लिया जा सकता है। तो आप कौन से राज्य से हैं, अपने राज्य और जिले का नाम लिख के कमेंट करें। आपके यहाँ के अपडेट हम आप तक सबसे पहले पहुँचाएंगे। तो इस वीडियो को लाइक और आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें।